Hello everyone, this is Indra Vikram, welcome to Magnet Brains. इस Video से हम शुरू करने जा रहे हैं माया सिविलाइजेशन के बारे में। ये Video पिछले वीडियोस के कंटिन्यूएशन में ही है। पिछले Video में हमने शुरू किया है सेंट्रल अमेरिकन स्टेट सिस्टम के बारे में पढ़ना। तो इस Video में उन्हीं सेंट्रल अमेरिकन और सदर्न अमेरिकन जो है ये दोनों स्टेट सिस्टम के बारे में डिस्कशन होगा। और सदर्न अमेरिका में जितनी भी ट्राइब्स हैं, स्पेशली माया, एज़टेक्स, इनकास, इन ट्राइब्स के बारे में हम पढ़ाई करेंगे। इन ट्राइब्स के बारे में हम जानेंगे कि बेसिकली किस तरीके से वो हैं। और फिर अगले Video में, इसका जो अगला Video होगा, कैसे धीरे धीरे यूरोपियंस, स्पेन और पुर्तगाल के जो <clears throat> वॉयजर्स हैं, एक्सप्लोरर्स हैं, वो धीरे आने शुरू हुए धीरे धीरे, और उन्होंने कैसे इन लोगों को सब्जुगेट करना शुरू किया। तो सबसे पहले जो हमारी एक सिविलाइजेशन थी एज़टेक्स, एज़टेक्स के बारे में आप पढ़ चुके हो। इस Video में हमारा माया के बारे में, मायन सिविलाइजेशन के बारे में जिक्र है। तो <clears throat> माया सिविलाइजेशन जो है वो बहुत पुरानी सिविलाइजेशंस में से एक है, और शायद आपको याद होगा माया सिविलाइजेशन का एक समय में नाम भी बहुत ज़्यादा प्रचलित हुआ था, मतलब बहुत न्यूज़ में थे ये लोग। अभी की बात नहीं, कई सालों पहले की बात है, जब दुनिया खत्म होने की भविष्यवाणी हुई थी। ऐसा कहा गया था ना 2020 में दुनिया खत्म हो जाएगी या कुछ इसी तरीके का कुछ भविष्यवाणी जो है वो बताया गया था। तो वो भविष्यवाणी कहाँ से आई थी? उस भविष्यवाणी का जो स्रोत था वो माया सिविलाइजेशन के लोग थे। माया सिविलाइजेशन के लोगों ने ही ऐसा कहा था बेसिकली। क्यों? अब आप देखेंगे कि माया सिविलाइजेशन के लोग कितने उन्नत हैं। So the Maya civilization was developed by the Maya peoples. ठीक है, हमारा जो सदर्न अमेरिका का हिस्सा है, सदर्न अमेरिका के हिस्से में <clears throat> आप देखेंगे तो आपको वैसे मैं बता चुका हूं ज्योग्राफिकल लोकेशन इनकी, ठीक है, फिर भी सदर्न अमेरिका के हिस्से की तरफ जब आप आएंगे तो आपको सदर्न अमेरिका के नॉर्दर्न पार्ट में ही कुछ ट्राइबल लोग मिलेंगे जो आज के डेट में काफ़ी डेवलप हो चुके हैं। आज के डेट में ये इतने आप कह दो कि मतलब पूरी तरीके से सोसाइटी से कट आउट नहीं है। अगर आप ये समझो कि ये आ, बाकी कुछ ऐसे ट्राइबल्स की तरह हैं जो पूरी तरह से दुनिया से कटे हुए हैं, उनको पता नहीं है कि दुनिया का डेवलपमेंट कहाँ तक पहुंच गया, तो ऐसा नहीं है। Mayans जो है वो कंपेरेटिवली आज डेवलप्ड हैं। इवन उनके खाने पहनने के जो तरीके हैं, फूड की हैबिट्स, उनकी जो क्लॉथिंग पैटर्न्स हैं, ये काफ़ी कुछ चेंज हो चुके हैं पहले की तुलना में। लेकिन फिर भी ये एक बहुत पुरानी ट्राइब का हिस्सा है आज भी, ठीक है। तो माया पीपल्स के द्वारा बसाई गई सिविलाइजेशन है जिसके जिसे हम क्या कहते हैं, माया सिविलाइजेशन कहते हैं, ठीक है। इन्हें बेसिकली किस चीज के लिए जाना जाता है? इन्हें बेसिकली अपने कल्चर और अपनी स्क्रिप्ट के लिए जाना जाता है, ध्यान रखिएगा। लोगोसिलाबिक स्क्रिप्ट, जो स्क्रिप्ट इनकी है उस स्क्रिप्ट को हम क्या कहते हैं, लोगोसिलाबिक स्क्रिप्ट कहते हैं। लोगोसिलाबिक स्क्रिप्ट का मतलब होता है कि इस स्क्रिप्ट में बेसिकली क्या था, आ, ये एक पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट थी, पिक्टोग्राफिक हड़प्पन्स के बारे में आपने सुना ही है, तो हड़प्पन्स जो है हमारे हड़प्पा सभ्यता के जो लोग हैं, ये लोग भी इसी तरीके की लैंग्वेज का इस्तेमाल करते थे, पिक्टोग्राफिक लैंग्वेज का इस्तेमाल करते थे, जिसमें क्या होता था, इसमें पिक्चर्स के फॉर्म में चीज़ों को रिप्रेजेंट करा जाता था, है ना, चित्रों के रूप में जो भाषा है वो विकसित थी। अभी पिक्टोग्राफिक लैंग्वेज जो है, इसी में क्या होता है, मैंने कहा लोगोसिलेबिक, मतलब जित जो कुछ आप बोलना चाह रहे हो, जो कुछ लैंग्वेज आप बना रहे हो, उसमें आपको छोटे-छोटे इमेजेस दिखेंगे और कुछ लेटर्स दिखेंगे, जिन्हें आप कह रहे हो लोगोसिलेबिक। सिलेबल का मतलब अक्षर, ठीक है, लेटर्स से है। चलो, तो ये जो है वो उस जमाने का, अपने जमाने का सबसे सोफिस्टिकेटेड और बहुत डेवलप्ड राइटिंग सिस्टम हुआ करता था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। mayans के बारे में मतलब आप ये कह दो कि ये कुछ लोग हैं जिनके बारे में हम कुछ डिसाइफर भी कर पाए हैं, यानी इनकी लैंग्वेज को हम डिकोड भी कर पाए हैं और इनकी लैंग्वेज को डिकोड करने की वजह से ही हमें mayans के बारे में बहुत कुछ पता है। चलो, तो राइटिंग सिस्टम के अलावा जो माया सभ्यता के लोग हैं, ये अपने आर्ट यानी अपनी कला, अपने आर्किटेक्चर, अपनी कलाकृति, ठीक है, अच्छे जो मॉन्यूमेंट्स हैं, बहुत ब्यूटीफुल मॉन्यूमेंट्स हैं, सुंदर इमारतें हैं, उनके लिए जाने जाते हैं। मैथमेटिक्स, गणित, कैलेंडर एंड एस्ट्रोनॉमिकल सिस्टम, तो ये वो उनका mayans का कैलेंडर ही था जो 2020 में दुनिया को खत्म करने की बात कर रहा था। अब हो सकता है 2020 के बाद इनके यहाँ कैलेंडर बन ही ना पाया हो और उन्होंने कह दिया कि भाई अच्छा है हमारा कैलेंडर खत्म, इसका मतलब हो सकता है कि दुनिया भी खत्म है ना, तो आगे का कैलेंडर बना नहीं, तो ये लॉजिक लगा लिया और इन्होंने बातें बता दी। खैर, इस तरह की भविष्यवाणी आती रहती हैं और जिंदगी चलती रहती है। तो इस तरीके से बहुत सारी चीजें आप देख रहे हैं, वैरायटी ऑफ डोमेन्स जो है उनकी जानकारी है इन लोगों के पास। मैथमेटिक्स, कैलेंडर, एस्ट्रोनॉमिकल सिस्टम अपने आप में ये एक बहुत डेवलप चीज है, मतलब इनको सोलर पैटर्न और लूनर पैटर्न्स पर जो दिन होते हैं, रात होते हैं, एक्लिप्सेस होते हैं, ये इनको पता था। एस्ट्रोनॉमी के बारे में इनको अच्छा खासा ज्ञान था। तो ये एक अपने आप में क्या चीज है, उन्नत चीज है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलो <clears throat> अब ये माया कल्चर जो है ये कहां डेवलप है, मैक्सिको के आसपास डेवलप हो रहा है। मैंने कहा ना कि सदर्न अमेरिका की तरफ जब आप आएंगे, ठीक है, या फिर आप कह दो कि एक्चुअली सेंट्रल अमेरिकन का इलाका, तो ज्यादा प्रॉपरली या ज्यादा स्ट्राइकिंग लोकेशन बनेगी, ठीक है। तो मैक्सिको के आसपास ये मायन पीपल इनहैबिट हो रहे हैं, वहां पर बस रहे हैं, और ये बसावट जो है 11वीं शताब्दी से 14वीं शताब्दी तक, फोर्टीन सेंचुरी तक, फ्रॉम इलेवेंथ सेंचुरी टू फोर्टीन सेंचुरी के आसपास यहाँ पर आपको मिलेगी, ठीक है। तो माया सभ्यता या माया संस्कृति माया लोगों के द्वारा बसाई गई एक संस्कृति है जो 11वीं शताब्दी से 14वीं शताब्दी तक, फोर्टीन सेंचुरी के आसपास तक आपके सेंट्रल अमेरिकन एरियाज में फ्लॉरिश हो रही थी, फल फूल रही थी। क्लियर है? चलो बेसिकली माया सभ्यता के जो लोग हैं एग्रीकल्चरल पैटर्न पर जीने वाले लोग हैं, लेकिन ऐसा नहीं था कि एग्रीकल्चर के अलावा इनके पास और कुछ नहीं था। लेकिन हाँ, agriculture was the common activity और agriculture was the main activity of subsistence और द लाइवलीहुड, है ना। यानी जीवन यापन करने के लिए और भोजन के लिए, भोजन की व्यवस्था करने के लिए जो सबसे मुख्य गतिविधि है mayans की, वो कौन सी थी? वो थी <clears throat> कृषि की। और ये लोग ज्यादातर कॉर्न का कल्टीवेशन करते थे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। Corn cultivation was the central to their culture, इनकी संस्कृति का मुख्य हिस्सा हुआ करता था, ठीक है। और इवन बहुत सारी जो सेरेमनीज होती थी इनके, बहुत सारे जो त्यौहार होते थे इनके, ठीक है ना, उनमें भी आ, इनका जो कॉर्न है, हार्वेस्टिंग ऑफ कॉर्न और ग्रोइंग ऑफ कॉर्न जो है वो मेन एक रीजन होता था। मतलब क्या है तुम्हें कि जैसे हमारे संस्कृति में बहुत सारे त्यौहार मनाए जाते हैं, ये त्यौहार किसी विशेष फसल या किसी विशेष सीजन में क्रॉपिंग पैटर्न से रिलेटेड, जैसे आप कहते हो बैसाखी का त्यौहार, ठीक है, तो बैसाखी का त्यौहार भी हम इसी तरीके से मनाते हैं, ठीक है। वो एक ऐसा मौसम होता है जिस मौसम में जस्ट फसल वसल कटती है और उसके बाद फिर जो है वो किसान जो है वो त्यौहार मनाते हैं। तो ऐसे बहुत सारे त्यौहार हमारी संस्कृति में रचे बसे हैं जिनका हमारे एग्रीकल्चरल पैटर्न या क्रॉपिंग पैटर्न से लेना देना है। वैसे ही इनका जो कॉर्न कल्टीवेशन है वो सिर्फ कल्टीवेशन का हिस्सा नहीं, वो सिर्फ कृषि का हिस्सा नहीं था, बल्कि इनकी संस्कृति, इनके कस्टम और ट्रेडिशन का हिस्सा था। बहुत सारे इनके जो त्यौहार हैं वो इसी कॉर्न कल्टीवेशन के अराउंड सेंटर्ड थे, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। यानी कब जो है इनको हार्वेस्टिंग करनी है, कब उसको कब उसको ग्रो करना है, तो उसके आसपास बहुत सारी ऐसी फेस्टिवल्स और बहुत सारी सेरेमनीज ये ऑर्गेनाइज करते थे। क्लियर है? चलिए, the Mayas devised a pictographic form of writing, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया कि what type of language they develop, किस प्रकार की भाषा इन्होंने विकसित की हुई थी। इनकी भाषा मुख्यतः कैसी थी? पिक्टोग्राफिक थी, ठीक है। हिंदी में कहते हैं तो भाव चित्रात्मक कहते हैं इसको, यानी कि in form of pictures, in form of pictures, चित्रों के रूप में, ठीक है। और हर एक चित्र, चित्र का मतलब होता है यहां पर कुछ इमेज जैसा आपको मिलेगा, एक पर्टिकुलर इमेज जो है वो पर्टिकुलर वर्ड को एक्सप्लेन कर रही होती थी, एक पर्टिकुलर लोगो जैसा मिलेगा आपको, एक, एक पर्टिकुलर सिंबल मिलेगा आपको, और वो सिंबल जो होगा वो किसी चीज को एक्सप्रेस कर रहा होगा। तो mayans की जो बेसिक लैंग्वेज है वो कैसी है? पिक्टोग्राफिक लैंग्वेज के फॉर्म में है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े तो ये माया के बारे में हो गया। अभी mayans का जो कुछ कन्फ्रंटेशन है उसको भी समझेंगे। अब हम आते हैं अगली सिविलाइजेशन के बारे में। ये है सदर्न अमेरिका का जो वेस्टर्न पार्ट है, वहां पे आज भी एक देश है जिसे आप कहेंगे पेरू। इस देश के बारे में आप और हम सभी लोग पहले से अवेयर हैं, ठीक है।
ये वो देश है जहां जो जिसके बारे में हमें अवेयरनेस है। अब इसी में यहां पर आपका पूरे जो वेस्टर्न रेंज है आपकी, जहां पे एंडीज पर्वत श्रृंखलाएं हैं, ठीक है, सदर्न अमेरिका का पूरा वेस्टर्न एरिया देखें आप, ठीक है, तो जब आप ये वेस्टर्न एरिया देखेंगे, ठीक है, तो यहां पर आपको एक जो है वो आ, माउंटेन रेंज देखने को मिलेगी, ठीक है। अब ये माउंटेन रेंज जो है उसी को आप कहते हैं एंडीज माउंटेन रेंज, ठीक है। तो यहां पर बहुत बड़े लेवल पर <clears throat> इधर आपको इंकास मिल जाएंगे। ये पर्टिकुलर पूरी माउंटेन रेंज में डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं मिलेंगे कि पूरी माउंटेन रेंज में आपको डिस्ट्रीब्यूटेड मिल जाएंगे, लेकिन आप ये कह सकते हो कि इसके कुछ हिस्से में, स्पेशली जो पेरू का हिस्सा है, ठीक है, पेरू जो देश है हमारा, वहां पर आपको ये इनका सेटलमेंट मिल जाएगा। चलिए तो आइए समझते हैं इनके बारे में। The largest of the indigenous civilization in southern America, दक्षिणी अमेरिका के हिस्से में जो सबसे बड़ी सभ्यता है उसके बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं। तो कौन सी सभ्यता है जो सबसे बड़ी सभ्यता है, ठीक है, वो है इंकास की, ठीक है। इन्हीं को क्या कहते थे, केशुआस। अब ये प्रोनाउंसिएशन इस वर्ड का थोड़ा सा आपको है ना लग सकता, केशुआस। सो ये बेसिकली केशुआस कहलाते थे, या इन्हीं को क्या कहते थे, इंकास, ठीक है। और किस जगह पर, जैसा मैंने कहा, तो ये बेसिकली आपको मिलेंगे पेरू में। चलो, बारहवीं शताब्दी के आसपास इन द ट्वेल्थ सेंचुरी आपको फर्स्ट इंका जो है <clears throat> माको, ऐसा माना जाता है कि he was the man who established और who founded this Inca tribe. तो सबसे पहले जिस पर्सन का जिक्र आता है, है ना, वो पर्सन है माको। तो माको से बेसिकली इनकी जो ओरिजिन है, मतलब आज के डेट में जो मॉडर्न इंकाज अपनी ओरिजिन ट्रेस करते हैं वो माको से ट्रेस करते हैं। इसके पहले भी बहुत सारे इंकाज हो सकते हैं, लेकिन अब वो कैसे हैं, कैसे आए, आगे बढ़े, उसके बारे में ज़्यादा एविडेंसेस हमारे पास नहीं है। लेकिन ये कहा जा सकता है कि बारहवीं शताब्दी में जिस पर्सन से बेसिकली आगे सिस्टम आज मॉडर्न इंकास के बारे में बात हो रही है, ठीक है, तो वो इंकास हमारा माको हो गया। इसने अपनी स्टैब्लिश करी थी कैपिटल कहां पे, सुको, ठीक है। तो ये वो जगह है जहां पर इसने अपनी कैपिटल स्टैब्लिश करी थी। और पुराने समय में आपको भी पता है, आपने एज़टेक सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा, अरबाक्स के बारे में पढ़ा, तो ये ट्राइबल्स में एक बहुत कॉमन कल्चर होता था, बहुत कॉमन ट्रेडिशन होता था कि वो जो उनके हेड हो गए या जो भी उनके चीफ हो गए कबीले के, उनकी वो डिवाइन ओरिजिन ट्रेस करते थे, है ना। जैसे आपने इसके पहले एज़टेक्स को भी पढ़ा, तो एज़टेक्स में क्या माना जाता था कि उनका जो चीफ है, उनका जो किंग होता था, है ना, वो क्या है, he is actually the descendant of sun god, है ना, यानी सूर्य देवता जो है, सन गॉड जो है, उन्हीं का डिसेंडेंट है, उन्हीं का उत्तराधिकारी है, वहीं से उसकी ओरिजिन होती है। तो यहां पर भी वैसे ही जो है थोड़ा सा आपको सिस्टम देखने को मिलेगा कि हमारे जो ये ट्राइबल चीफ हैं, ये नॉर्मल पर्सन नहीं है। चलो, सो ही एस्टैब्लिश दिस कैपिटल और आगे जाकर धीरे धीरे इनका विस्तार शुरू होगा। क्लियर है? और इसके जो मांको के जो वंशज हैं ये बाकी उस क्षेत्र में विस्तार करना शुरू करेंगे, उस एरिया में एक्सपांशन करना शुरू करेंगे, ठीक है। और सबसे मुख्य जो विस्तार की गतिविधि शुरू होगी वो होगी जो नवा नाइन्थ इंका है, है ना, इसी ट्रेडिशन में, इसी डायनेस्टी में मांको के ही वंश का जो नाइन्थ इंका है उसने सबसे ज्यादा विस्तार किया, ध्यान रखना, इंका एम्पायर का, ठीक है। और ये विस्तार लगभग 3000 माइल्स के आसपास था और पेरू के आसपास जो इंकाज एस्टैब्लिश थे वो अब विस्तारित होकर इक्वाडोर और चिली के आसपास के एरिया में फैल चुके होंगे। तो कुल मिला के समझ लो कि अब जो इंकाज हैं वो एक एम्पायर के तौर पर अपने आप को स्थापित कर रहे हैं। ज्यादातर अभी ट्राइबल्स हमें जो देखने को मिले थे वो ट्राइबल्स, कुछ ऐसे ट्राइबल्स थे जो सिर्फ एग्रीकल्चर और सबसिस्टेंस से काम चलाते थे, मतलब एग्रीकल्चर हो रहा है और उनसे अपनी जीविका चल रही है उनकी, इससे काम चलाते थे। लेकिन अब आप देख रहे हैं कि एग्रीकल्चरल एक्टिविटी और बाकी एक्टिविटीज के साथ में एक एम्पायर एक्सपेंशन का कॉन्सेप्ट भी आपको ट्राइबल्स में मिल रहा है। क्लियर है? और ये सिर्फ विस्तार ही नहीं हो रहा है, यहाँ पर कंसोलिडेशन और प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन भी स्टैब्लिश होगा। मतलब अभी तक जितने भी आपने सिविलाइजेशन पढ़ी हैं, जिनमें एज़टेक्स पढ़ लिया, अरवाक्स पढ़ लिया, मायास के बारे में आपने समझ लिया, उनमें हमारे जो इंकाज हैं ये सबसे ज्यादा पावरफुल और सबसे वास्ट एम्पायर एस्टैब्लिश करने वाले लोग हैं, ठीक है। तो ये जो पूरा एम्पायर है जो पेरू से शुरू हुआ है, पेरू में मेन सेटलमेंट था, वहां से आगे जाकर इक्वाडोर और चिली का जो इलाका है यहां पर भी आपको सदर्न अमेरिका में इंकास का एक्सपांशन मिलेगा। धीरे धीरे जैसे जैसे एक्सपांशन हुआ तो एक्सपांशन के साथ साथ में, विस्तार के साथ साथ में हमारे जो इंकाज हैं, हमारे इंका ट्राइब है, इसने क्या किया, कंसोलिडेशन भी शुरू किया। क्लियर है? कंसोलिडेशन का मतलब है कि अपनी जड़ों को मजबूत करना शुरू किया और आप देखेंगे सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को शुरू किया, केंद्रीकृत शासन व्यवस्था। केंद्रीकृत शासन व्यवस्था का मतलब है कि king like the other like the other modern dynasties आज के जमाने में, आधुनिक जमाने में, मतलब आधुनिक का मतलब मैं बता रहा हूं कि अब जब यूरोप का मॉडर्न समय शुरू हो रहा है, भारत का या पूरी दुनिया में जिसे हम आधुनिक काल का समय कहते हैं, तो उस आधुनिक काल में जो आपको राजतंत्र की एक व्यवस्था समझ में आती है, एक डायनेस्टिक जो कहूँ मैं, आ, जो सेटलमेंट था बेसिकली भारत में या अन्य देशों में, उसमें यही था कि राजा जो होता था वो सेंटर ऑफ पावर होता था, राजा जो होता था वो सेंटर ऑफ पावर होता था और यहीं से सारी पावर फ्लो होती थी। यूरोप में तो राजा इतना ऑटोक्रेटिक नहीं था, ठीक है, शुरू में था, फिर बाद में गड़बड़ हो गई चीजें, है ना, फिर डेमोक्रेटिक वे में धीरे धीरे रूल करने लग गया, कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी आ गई यूरोप में।
लेकिन अभी जो है वो आप देखेंगे कि 11 से 14 सेंचुरी के बीच की, 12 से जो है वो हम 15 सेंचुरी के बीच की बात कर रहे हैं। और इस दौरान जब यूरोप की बात करोगे तो यूरोप में क्या है, फ्यूडल सिस्टम चलता था, सामंतवादी व्यवस्था चलती थी, ठीक है। और यही वो समय जब भारत में भी आके आप देखोगे तो भारत में तो खैर इस समय आपके दिल्ली सल्तनत वगैरह का जिक्र है, तो वहां पर थोड़ा सा सेंट्रलाइज व्यवस्था ही है, ठीक है। और <clears throat> छोटे छोटे राज्य में मिलेंगे, लेकिन इस समय पर भी आपको सदर्न अमेरिका में एक ट्राइब है बल्टी पर्टिकुलर, आप इसे ट्राइब भले कह रहे हो लेकिन ध्यान रखना कि ये ट्राइब अपने आप में एक बाकायदा सुसंगठित वेल ऑर्गेनाइज्ड मोनार्कियल सिस्टम को भी स्टैब्लिश कर रही है, ठीक है। तो जो सेंटर ऑफ पावर होता था वो बेसिकली किंग होता था, है ना। और इसी को क्या माना जाता था, highest source of the authority माना जाता था। हाईएस्ट सोर्स ऑफ अथॉरिटी मानने का मतलब आपको समझ में आ गया कि all powers comes from the king, सारी शक्तियां जो है वो राजा से ही आ रही हैं। And Raja as I said highest source of authority. तो पॉलिटिकल टर्म्स में, सोशल टर्म्स में और इकोनॉमिक टर्म्स में या दूसरे बाकी जितने भी सब्जेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे उनमें सब में जो सबसे बड़ा अथॉरिटी है वो राजा है। इस तरीके का जो कंसेप्ट है ये अपने आप में एक आ, आप कह सकते हैं कि डेवलप्ड कंसेप्ट है। यूरोप के लोग जब यहां पर आएंगे तो यूरोप के लोग इनको सब्जुगेट करेंगे, लेकिन आप ये मान के चलो कि ये लोग राजतंत्र में यूरोप से भी आगे और जीवन शैली में यूरोप से ज्यादा सरल थे कहीं, ठीक है। और ये चीज अभी आपको आगे पढ़ने को मिलेगी भी कि किस तरीके से इनका जब कन्फ्रंटेशन होगा, इनमें बहुत सारे लोग कहेंगे भी यूरोपियंस का कि आप तो मतलब <clears throat> लालची लोग हैं, इतना कष्ट सह के समुद्र की यात्राएं तय करके आप इन देशों में पहुंचे हैं, हमारे देशों में आपका स्वागत है, लेकिन आपका रहने का जो ढंग और तरीका है वो किसी भी तरीके से सभ्य करार नहीं दिया जा सकता, ठीक है। चलो इसके बाद <clears throat> बेसिकली यहां पर मैंने अभी एक नाम लिया था केशुआस। Quechua was basically the language, ठीक है। कई जगहों पर अभी इतने दिनों का इतिहास पढ़ने पर आपको यह समझ में आ गया होगा कि बहुत सारे लोग हैं जो अपनी लैंग्वेज की वजह से भी जाने जाते हैं, ठीक है। तो वो लैंग्वेज कई बार उनकी आइडेंटिटी का क्या बनती थी, रीजन बनती थी। यहां पे भी वही चीज है। बेसिकली जो इंकास हैं they were also known as Quechuas. Why? Because Quechua was actually the language, ठीक है। और यही रीजन होगा कि यही जो केशुआ लैंग्वेज है ये इनकी शाही लैंग्वेज बनेगी, ये इनकी शाही भाषा बनेगी। It all at the last it became the language of the court, ठीक है। मतलब ये भाषा शाही दरबार की भाषा के तौर पर इस्तेमाल की जाती थी, ठीक है। So Quechua was basically a language of the Incas. चलो <clears throat> अब ये तो हो गया पूरा इंकास का इनिशियल इंट्रोडक्शन। अब मैंने जब कहा कि इंकास बेसिकली क्या है, ट्राइब्स हैं, तो इसका मतलब ये है कि इस ट्राइबल सिस्टम में आपको बहुत सारे क्लैन या और बहुत सारी सब ट्राइब्स मिल जाएंगी, ठीक है। तो ए बी सी डी आप कह दो, मतलब there are diverse category of different sub tribes within the Incas. Clear है? Each tribe was ruled independently by a council of elders. अब इसमें क्या होता था, इनको शासन करने के लिए हर एक ट्राइब की काउंसिल होती थी अपनी, और इस काउंसिल में उस कबीले के, उस क्लैन के जो एल्डरली पीपल होते थे, जो बड़े लोग होते थे, एल्डर्स जो होते थे, इनको इंक्लूड किया जाता था, ठीक है। But the tribe as a whole owed its allegiance to the ruler, जैसा मैंने कहा। और इस तरीके से ये समझ लो, एक बार और थोड़ा क्लियर समझा दूं, प्रॉपर हायरार्की में राजा हो गया, राजा को असिस्ट करने के लिए उसकी अपनी काउंसिल हो गई, राजा को असिस्ट करने के लिए उसकी अपनी काउंसिल हो गई। इस काउंसिल में भी इंकास के ही लोग होंगे, ठीक है, इंका ट्राइब के ही लोग होंगे। और इस इंका ट्राइब को प्रॉपरली रूल करने के लिए, अब चूंकि इतने बड़े एरिया 3000 माइल का जो पूरा इलाका है, इक्वाडोर, चिली, पेरू, इन सब के जो हिस्से हैं सदर्न अमेरिका के, वो इसमें आ रहे हैं, तो कुल मिला के एक्सपांशन बड़ा है, है ना। तो एक आप कह सकते हो कि एक कैपिटल, ठीक है, बेसिकली जो कैपिटल एरिया हो गया, यहां पर राजा है हमारा, ठीक है, और इस कैपिटल एरिया में हमारे राजा ने अपना जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है उसको बाकायदा जमा रखा है। और बाकी एरियाज में उसने क्या किया कि ट्राइब के जो अलग-अलग लोग हैं इनको कुछ अथॉरिटी दी। तो अब बाकी जो ट्राइब्स हैं, मान लो ट्राइब 1 हो गया, ट्राइब 2 हो गया, ट्राइब 3 हो गया, ट्राइब 4 हो गया, तो इन जगहों पर आपको और कुछ लोग, ग्रुप ऑफ पीपल्स मिल जाएंगे जो काउंसिल बना के रूल करेंगे, ठीक है, जो काउंसिल बनाकर रूल करेंगे। इन काउंसिल में क्या है, एल्डरली लोग हैं, यानी उस ट्राइब के जो वरिष्ठ नागरिक हैं, सयाने लोग हैं, जो नियम और कानून इंका ट्राइब के जानते हैं अच्छी तरीके से, वो लोग हैं यहाँ पे। क्लियर है? अब ये लोग क्या करेंगे, ये लोग रूल करेंगे पर्टिकुलर एरियाज में। हर एक ट्राइब की अपनी काउंसिल होगी और उस काउंसिल में वहां के सीनियर लोग होंगे, और इस तरीके से लोकल एडमिनिस्ट्रेशन, या मैं कहूं जो प्रोविंशियल लेवल पर एडमिनिस्ट्रेशन है, ये वाली जो मतलब, अ, कहें कि, अ, जो एग्जीक्यूशन होगा यहाँ पे लोकल लेवल पर, वो इस तरीके से होगा। लेकिन एज ए होल पूरी तरीके से ये लोग हमेशा अपना जो, अ, एलिगेंस है, ठीक है, अपनी जो, अ, आज्ञाकारिता है आप कह दो, ठीक है, अपनी जो ईमानदारी है, ठीक है, वो किसके प्रति व्यक्त करते थे, हमेशा इंका किंग की तरफ व्यक्त करते थे। तो कुल मिला के ये सिस्टम जो है बना हुआ है जिसमें जो रूलर होता था, ये रूलर हमेशा सुप्रीम अथॉरिटी होता था। इनका रूलर जो होता था, इनका जो राजा होता था, इनका ट्राइब भी है और इनका, है ना, तो कंफ्यूज ना होना, एक ही बात है, मतलब मैं जब कह रहा हूं तो उसमें ट्राइब का भी नाम ले रहा हूं मैं एक्चुअल में। तो इनका रूलर हुआ करता था। तो ये तो एक तरीके से पॉलिटिकल सिस्टम आपको लगभग लगभग समझ में आ रहा होगा। पॉलिटिकल सिस्टम को, इतने बड़े पॉलिटिकल सिस्टम को सपोर्ट करना है और अपने आप को कंसोलिडेट करना है, अपने आप को एस्टैब्लिश करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको मिलिट्री सिस्टम को भी मैनेज करना होगा। ठीक है, तो at the same time local rulers were rewarded for their military cooperation. तो कुछ कुछ सिमिलैरिटी लग रही है, कंपेयर करते चलो, है ना, रिलेटिविलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। तो ये सब देखने के बाद आपको वापस से यूरोप के फ्यूडल सिस्टम की तरफ कहीं ना कहीं ध्यान जा रहा होगा। यूरोप का फ्यूडल सिस्टम एक तरीके से डिफरेंट फ्यूडल सिस्टम था, जहां पर लैंड के बेस पे, जहां पर जमीन के आधार पर लोगों को अथॉरिटी दे दी जाती थी और राजा सुप्रीम अथॉरिटी नहीं होता था, ध्यान रखना है। राजा का कंसेप्ट जरूर है वहां पे, लेकिन राजा चर्च के साथ में मिलकर हमारा क्या कर रहा है, सिर्फ अपनी सत्ता को स्थापित करने की कोशिश कर रहा था। राजा सुप्रीम अथॉरिटी नहीं था यूरोप में, सुप्रीम अथॉरिटी तो बाद में बनेगा राजा ना। यहां पर क्लियरली मेंशन है कि king was the supreme authority, Raja supreme authority है, राजा सर्वोच्च सत्ता है, और राजा को असिस्ट करने के लिए छोटे बाकी ट्राइब्स हैं। क्लियर है। तो ये ट्राइबल चीफ जो है ये राजा के सबॉर्डिनेट के तौर पर भी काम करते थे, ठीक है, लोकल रूलर की तरह काम करते थे। और इन लोकल रूलर्स को राजा जब भी युद्ध की स्थिति होती थी तो इस युद्ध की स्थिति में वीरतापूर्वक प्रदर्शन करने या राजा की सहायता करने के लिए जो भी सैन्य सहायता ये लोग देते थे उसके लिए कई बार रिवॉर्ड देता था। ये रिवॉर्ड नॉर्मली डेजिग्नेशन के तौर पे भी हो सकते थे, ये रिवॉर्ड नॉर्मली जमीनी जो है वो अधिकार के तौर पर हो सकते थे, या फिर ये रिवॉर्ड जो भी वेल्थ मिली है लूट में उसके हिस्से के तौर पे भी हो सकते थे। क्लियर है? <clears throat> चलो, Aztec Empire, the Inca Empire resembled a confederacy with the Incas in control. मतलब कुल मिला के आगे जाकर इन्होंने एज़टेक्स के साथ में मिलकर एक संघ बनाया, एक पॉलिटिकल कॉन्फेडरेसी बनाई, और इस पॉलिटिकल कॉन्फेडरेसी में हमारे एज़टेक लोग भी इंक्लूड थे और सुप्रीमेसी इसमें इंका पीपल की चलती थी, डोमिनेंस इसमें इंका पीपल का होता था। मतलब कुल मिला के आप इंटरनल ऐसा कह दो कि इंटरनल और एक्सटर्नल डिसीजन जो लेने होते थे कॉन्फेडरेसी के टर्म्स में, कॉन्फेडरेसी के मामलों में, उसमें हमारे एज़टेक पीपल ज्यादा इन्फ्लुएंस या इंटरफेरेंस नहीं करते थे, जो इंकाज डिसीजन लेते थे उसी को वो मानते थे। क्लियर है? चलो, there are no precise figures of the population. हमारे पास एविडेंसेस तो हैं, अब जो भी एविडेंसेस है देखो वो सब कब मिले, जब हमारे यूरोपियन लोग वहां पर पहुंचे।
आज आप इन जो ट्राइब्स के बारे में पढ़ रहे हो, ये वो इलाका है जो एक्सप्लोर नहीं हुआ है, ध्यान रखना, है ना। इन लोगों ने अपने शायद कुछ इतिहास लिखे होंगे, लेकिन उन, इनके जो इतिहास हैं ये हम, हमें पता नहीं है। ये कुछ ऐसा ही है जैसे आप भारत का इतिहास पढ़ते हो तो भारत का इतिहास भी कब से शुरू हुआ बेसिकली, तो आप एंशिएंट मिडिवल मॉडर्न की हिस्ट्री जो पूरी डिटेल में पढ़ते हो, इसमें एक्चुअली रोल बहुत कुछ हमारे किसका है, यूरोपियंस का है, क्योंकि यूरोपियंस आए और इंटरेस्ट लेना शुरू किया, हिस्ट्री को प्रॉपर अरेंज किया। तो दुनिया भर में यूरोप का इंटरफेरेंस, यूरोप का हस्तक्षेप तो इतिहास को लेके है ही सही, इसमें कोई शंका नहीं है। यहां पे हमें एज़टेक और ये मायाज और हमारे जो इंकाज हैं, इनकी ट्राइब के बारे में जो पता चल रहा है, इनके पास भी यही रीजन है कि <clears throat> इन्होंने अपने डॉक्यूमेंट्स, अपनी जो, जो कुछ भी चीजें थी वो बनाई तो, बट या तो लैंग्वेज हम डिसाइफर नहीं कर पा रहे, या तो लैंग्वेज हमें नहीं पढ़, पढ़ने में आ रही है, या फिर इन्होंने लैंग्वेज डेवलप करी ही नहीं उस लेवल पे, ठीक है। और तमाम जो चैलेंजेस थे, या तो फिर युद्धों में या कन्फ्रंटेशंस में वो चीज़ें डिस्ट्रॉय हो गई, है ना, ताकि बाकी यूरोपियंस को पता ना चले उस, है ना, इनके बारे में। तो तमाम वजह हो सकती है। यही रीज़न है कि हमें इनके बारे में प्रिसाइज इंफॉर्मेशंस नहीं है, प्रिसाइज फिगर्स नहीं मिलते हैं कि ये लोग संख्या में कितने थे, इनकी जनसंख्या कितनी थी, ठीक है। लेकिन लगभग अंदाजा तो ये लगाया जा सकता है कि जब यूरोपियन लोगों का कन्फ्रंटेशन हुआ इन लोगों के साथ में, तो आसान नहीं रहा, इजी नहीं रहा यूरोपियन लोगों को जीतना। मतलब यूरोपियंस के लिए इन ट्राइबल्स को जीतना आसान नहीं था। और यही कारण है कि इन्होंने कुछ एस्टिमेट्स लगाए हुए हैं, ठीक है। लगभग 1 मिलियन के आसपास इनकी पॉपुलेशन रही होगी, लेकिन ये भी अपने आप में सफिशिएंट है। उस जमाने में, उस टाइम पर अगर आप देखेंगे तो that is not a nominal figure, इतना भी नॉमिनल फिगर नहीं है। 1 मिलियन यानी 10 लाख के आसपास की जो जनसंख्या है ये पर्याप्त जनसंख्या है। वो बात अलग है कि अभी इन यूरोपियंस के आगमन के बाद ये जनसंख्या जो है वो लगभग लगभग क्या होने वाली है, बहुत नॉमिनल बचने वाले हैं। मतलब कुछ लोग बीमारियों से, कुछ लोग युद्ध की वजह से मर जाने वाले हैं। चलो <clears throat> एज़टेक्स की ही तरह अपने एक नियरेस्ट और नेबर ट्राइब की तरह इंकास भी जो हैं वो मैग्निफिसेंट बिल्डर्स यानी कंस्ट्रक्शन और बिल्डिंग मटेरियल में बहुत परफेक्शन हासिल किए हुए थे। बहुत सारे कंस्ट्रक्शन आपको देखने को मिलेंगे हमारे इंकास के, जो कि एज़टेक की याद दिलाएंगे आपको। एज़टेक्स के बारे में जो आप पढ़ रहे थे, है ना, तो हैमक का जिक्र वहां पे आया था, ठीक है, और <clears throat> शिनम्पास का जिक्र आया था, फ्लोटिंग गार्डन्स वगैरह बना सकते थे वो लोग। तो अपने आप में बहुत क्रिएटिविटी थी उनके अंदर, और यहाँ पर भी आपको कुछ क्रिएटिविटी देखने को मिलेगी। नेचर के साथ कैसे एडजस्ट करना है और नेचुरल रिसोर्सेज को किस तरीके से यूटिलाइज करके अपने हिसाब से उसको मैनेज करना है, ये चीज़ यहाँ पर इन लोगों को आती है। और ये आप कह दो कि जो ट्राइबल्स हैं इनकी कुछ विशेषताएं भी हैं। ट्राइबल्स लोग जो है वो हमेशा नेचर को कैसे हेल्दी वे में जो है वो मैनिपुलेट करते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं, वो ट्राइबल्स को बहुत अच्छे से आता है। चलो, <clears throat> they built road through mountains from Ecuador to Chile. तो जो पूरी एंडियन एरिया है, हमारी एंडियन जो एरियाज हैं, एंडियन का मतलब जो हमारे एंडीज के, एंडीज पर्वत श्रृंखला का इलाका है, उस एंडीज पर्वत श्रृंखला के इलाके में आपको देखने को मिलेगा कि इन्होंने चट्टानों को काट कर जो है इक्वाडोर से लेके चिली तक, पेरू से लेके इक्वाडोर और चिली तक आपको सड़कें मिलेंगी, रोड्स मिलेंगी जो बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाई हुई हैं। Their forts were built of stone slabs, बड़े-बड़े पत्थरों से, मोटे भारी भरकम पत्थरों से आ, इनके किले जो है वो निर्मित होते थे, ठीक है। That was so perfectly cut that it did not require mortar. और इतने सुंदर तरीके से उनको कार्व्ड आउट किया जाता था, ठीक है, इतने सुंदर तरीके से उनको काटा जाता था कि उन्हें, उनमें मोर्टार लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो अब आप समझ सकते हैं कि आर्किटेक्चर का लेवल कितना हाई रहा होगा कि आ, ये समझ में आ रहा है कि देखो ऐसा है कि पत्थरों को प्रॉपर काटना है हमें और पत्थरों को प्रॉपर काटने के बाद उन्हें अलाइन करना है, और वो महल उन्हीं पत्थरों के ऊपर खड़ा हुआ है और उन पत्थरों को जोड़ने के लिए, उन स्टोन स्लैब्स को, बड़े हैवी स्टोन स्लैब्स को जोड़ने के लिए इन्हें रिक्वायरमेंट नहीं है मोर्टार की, क्योंकि मोर्टार क्या करता है, mortar is like a cement, ठीक है। तो वो क्या करता है कि यहां पर दो जो जॉइंट्स हैं हमारे स्टोन स्लैब्स के जो जॉइंट हैं, इन स्टोन स्लैब्स के जॉइंट को सॉलिडिफाई करता है। तो ये एक बेसिकली एक अचीवमेंट की तरह आप देख सकते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि पत्थरों को जोड़कर बिना मोर्टार के मजबूत बिल्डिंग या किले नुमा संरचना बनाना अपने आप में एक बड़ी काबिलियत है। आगे बढ़ते हैं इसमें। अभी आप इनके आर्किटेक्चरल स्किल को देख ही रहे हो, इतना मैग्निफिसेंट आर्किटेक्चरल स्टाइल जब बनेगा तो उसमें रिक्वायरमेंट होगी किसकी, भारी भरकम लेबर फोर्स की, ठीक है। जब आप इतने बड़े लेवल पर आर्किटेक्चर्स बना रहे हो, इतने बड़े लेवल पर आप बिल्डिंग्स बना रहे हो, ठीक है, तो ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी है, ठीक है, क्योंकि इसमें आपको बहुत बड़े लेवल पर वर्क फोर्स की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। और यहां पर भी यही होता था, बड़े लेवल पर लेबर्स को एम्प्लॉय किया जाता था किस चीज के लिए, to carve and to move stones, ठीक है। <clears throat> ये पूरा जो इलाका है, जैसा मैंने पहले भी कहा, तो वेस्टर्न जो इलाका हमारा है उस वेस्टर्न इलाके में एंडीज माउंटेन रेंज है, ठीक है, और इस एंडीज माउंटेन रेंज को पूरी तरीके से इन्होंने एक्सप्लॉइट किया और एक्सप्लॉइट करने के लिए इनको धीरे धीरे इनकी कटिंग करनी शुरू की, ठीक है।
बड़े बड़े पत्थरों की कटिंग करना शुरू करा और कट करने के बाद उनकी कार्विंग शुरू करी, उनको तराशा, बाकायदा उनको प्रॉपर शेप में लाया गया ताकि उनको इस तरीके से जमाया जा सके जिससे कि फिर प्रॉब्लम्स ना हो, वो इतने फिक्स हो कि आपको मोर्टार लगाने की जरूरत ना पड़े। और उसके बाद मूवमेंट, इतने बड़े स्टोन स्लैब्स का मूवमेंट भी अपने आप में ये एक टेक्नोलॉजी ही है, ठीक है। ऐसा तो है नहीं कि दो लोग उठा के रख देंगे उन बड़े स्लैब्स को, ठीक है। चलो, तो इस तरीके से ये जो मूवमेंट होता था वो मूवमेंट भी किया जाता था कहां से, नियर बाय रॉक फॉल्स। जैसा मैंने कहा कि वो पूरा जो माउंटेन रेंज का इलाका है वहीं से ये लोग लेके आते थे, है ना। इसके बाद <clears throat> वहां पर जो स्किल्ड मैसन्स होते थे, यानी जो मिस्त्री वगैरह होते थे, इसको और क्या करते थे, इफेक्टिव तरीके से वहां पर सेट करते थे, ठीक है, <clears throat> फ्लैकिंग के द्वारा, ठीक है। फ्लैकिंग एक टेक्निक हो गई जिसके द्वारा क्या होता था कि उसको और आकार, इन बड़े ब्लॉक्स को प्रॉपर तरीके से आकार दिया जाता था। पहले तो उनको कार्व किया ही जाता था, उनको काटा जाता ही था, लेकिन उसके बाद ही उसको और थोड़ा सा छील के आप कह दो, थोड़ा सा उसको उसकी फ्लैकिंग करके उसको प्रॉपर शेप में लाया जाता था और इसके बाद क्या किया जाता था, उसको अरेंज किया जाता था। इस, इसका मतलब है कि बड़े लेवल पर लेबर फोर्स को रिक्वायर तो किया ही गया होगा, उसके साथ साथ मैनेजमेंट भी उसका एफिशिएंट रहा होगा। यानी जब भी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनती रही होंगी तो इन बिल्डिंग्स को बनाने के दौरान एफिशिएंट लेवल पर मैनेजमेंट की रिक्वायरमेंट रहती थी। तो यही कारण था कि लेबर्स को ऑर्गेनाइज किया जाता था और उनको बड़े लेवल पर मैनेज भी किया जाता था। यानी उनके लिए एक कोई है ना वॉच करने वाला होगा और वो पूरे इस सिस्टम को, पूरे कंस्ट्रक्शन वर्क को वॉच कर रहा होगा। तो ये हमने उनके स्किल्स के बारे में समझ लिया। अब जैसा मैंने कहा कि जो इंकाज हैं बेसिकली हर ट्राइब्स की तरह इनकी भी जो ओरिजिन है, इनकी भी जो शुरुआत है, इनका भी जो लाइवलीहुड आ रहा है वो आ रहा है एग्रीकल्चर से, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली इस सिविलाइजेशन का जो आधार है वो कृषि है। आपने शुरू में ही पढ़ा कि कॉर्न काफी कुछ ग्रो करते थे और कॉर्न वगैरह में इनका बहुत इंटरेस्ट था। चलो, तो एग्रीकल्चर जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है और एग्रीकल्चर को करने के लिए, कल्टीवेशन को आगे बढ़ाने के लिए इनका एक नायाब तरीका ये था कि ये कई बार जो इनफर्टाइल सॉइल होता था, यानी कि अनउपजाऊ जमीन होती थी जो प्रोड्यूस नहीं करती थी, जो प्रॉपर प्रोडक्शन नहीं देती थी, तो उस इनफर्टाइल सॉइल को भी क्या करते थे, प्रॉपर जो है वो डेवलप करते थे, है ना। और उसका इतना <clears throat> आप कहो कि प्रोसेसिंग कर रहे हैं इरिगेशन और ड्रेनेज के द्वारा कि उसमें और प्रोडक्शन जो है वो किया जा सके, और का मतलब उसको और प्रोडक्शन के हिसाब से आगे डेवलप किया जा सके। तो ये अपने आप में बड़ी चीज होती थी कि हिली एरियाज को प्रोडक्शन के लिए प्रिपेयर करना ठीक है। अदरवाइज हिली एरियाज में नॉर्मली जो है वो या तो क्रॉपिंग पैटर्न डिफरेंट होते हैं, है ना, या फिर खेती नहीं होती है इतने इतने अच्छे प्रोडक्शन के लेवल पर। तो यहाँ पर इनफर्टाइल सॉइल को फर्टाइल सॉइल में कन्वर्ट करने के लिए, फर्टाइल सॉइल में कन्वर्ट करने के लिए इन्होंने सिंचाई वगैरह के जो टूल्स हैं उनका इस्तेमाल किया। चूंकि ये जो इलाके हैं वो कहाँ पर हैं, पानी के स्रोत के आसपास हैं, वहां पर लेक्स मिल जाएंगी आपको, ठीक है। समुद्र का इलाका तो है ही सही, अब समुद्र का पानी तो सींचोगे नहीं ना, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि लेक्स, अब समुद्र के आसपास कई बार लेक्स हमें बहुत सारी मिल जाती हैं, तो उन लेक्स को प्रॉपर कट, स्टोन्स को प्रॉपर कट करके प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम जो है वो इन एरियाज पे लेके आए, है ना, और उससे उन्होंने आगे खेती की जो एक्टिविटीज हैं वो करी। क्लियर है। और आप देखोगे कि जो एंडियन हाईलैंड्स हैं, एंडियन हाईलैंड का मतलब यहां पर एंडीज पर्वत श्रृंखला से है, है ना। मैंने अभी कहा जो एंडीज हमारा माउंटेन रेंज है, तो एंडीज माउंटेन रेंज जो वेस्ट में है आपके सदर्न अमेरिका के हिस्से में, तो वहां पर इंडियन हाईलैंड का जो इलाका है, है ना, वो आज के जमाने में अगर आप इंकास से उसको कंपेयर करोगे, ठीक है, वो काफी ज्यादा बड़ा था, काफी कल्टीवेबल एरिया था। मतलब यहां पर आज के जमाने से अगर आप तुलना करोगे तो उस जमाने में काफी ज्यादा बड़ा हिस्सा कृषि के लिए इस्तेमाल किया जाता था, ठीक है। लगभग ये सिक्सटीन सेंचुरी के जस्ट बिगिनिंग की बात है, सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास यहाँ पर बड़े पैमाने पर खेती होती थी। और एंडियन एरिया, एंडियन हाईलैंड का जो एरिया है, उच्च भूमि है, इंडियन माउंटेन से रिलेटेड जो हाईलैंड का इलाका है, उच्च भूमि का इलाका है, वो काफी कुछ आज की तुलना में कृषि के योग्य क्षेत्र था या कृषि के योग्य इलाका था। तो अंदाजा लगाया जा सकता है कि बाद में कोई बहुत प्रगति नहीं है, है ना, एग्रीकल्चरल एरिया में नहीं आ रहा बल्कि वो, है ना, क्योंकि फिर वो यूरोपियंस आ गए और इंडस्ट्रीज, फैक्ट्रीज और कमर्शियलाइजेशन हो गया वहां पर ज्यादा से ज्यादा चीजों का। चलो, कुछ मुख्य फसलें जो ये लोग उगाते थे हम पहले ही पढ़ चुके हैं कॉर्न के बारे में। तो कॉर्न तो इनका जो है वो स्टेपल फूड हो ही गया, यानी जो है वो मुख्य भोजन हो ही गया, ठीक है। सबसे मुख्य चीज जो है वो कॉर्न तो हो ही गई। उसके अलावा पोटैटोज का यहाँ पे जिक्र मिलता है हमें, और कई बार ये अपने भोजन और श्रम के लिए, यानी भोजन के लिए कई बार जानवरों का तो इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सारी ऐसी ट्राइब्स हैं जो एनिमल्स को फूड के तौर पर इस्तेमाल करती थी। तो ये लोग भी एक एनिमल है लामा का नाम सुना होगा आपने, है ना। इस तरीके का जानवर अगर आपने देखा है कभी तो बहुत अच्छी बात है, नहीं देखा है तो कम से कम फोटो तो देख ही लीजिए, है ना। तो ये लामास कहलाते हैं और ये बेसिकली इंकास के द्वारा पाले जाते थे, है ना। They were rearing those animals for food and labour. इनसे थोड़ा सा काम भी हो जाता था। काम का मतलब इनके ऊपर कई बार इनके बैक पे काफी कुछ सामान वगैरह छोटा मोटा लिया जा सकता था। चलो, They did not develop a system of writing. देखो तो हमें जो कुछ भी इंकास के बारे में पता है वो यूरोपियंस के इनके इंटरेक्शन की वजह से पता है। ज्यादातर इनका राइटिंग का इंपैक्ट नहीं है, ज्यादातर इन्होंने अपने बारे में कुछ छोड़ा नहीं क्योंकि इनका राइटिंग सिस्टम जो है वो प्रॉपर डेवलप नहीं होता था, ठीक है, उस जमाने में। अच्छा, अब ये है भी जो वो एक तरीके का एक अपना ही यूनिक सिस्टम है, जिस यूनिक सिस्टम को आप यही सब समझ सकते थे, यही लोग जान सकते थे। वो क्या है? There was an accounting system, ठीक है। अब राइटिंग सिस्टम तो नहीं था, लेकिन राइटिंग सिस्टम के जगह पर यहां पर हमें एक अकाउंटिंग सिस्टम मिला है। अब अकाउंटिंग सिस्टम आप कह दो कि <clears throat> चाहे चीजों को अंदाजा लगाने या चाहे चीजों को काउंट करने, उनका हिसाब किताब लगाने के लिए किया जाता रहा हो, या फिर हो सकता है वो इनके कुछ और है ना लैंग्वेज का भी हिस्सा रहा हो, लेकिन अकाउंटिंग सिस्टम हमें जरूर मिला है। इस अकाउंटिंग सिस्टम को नाम दिया गया है किपू, किफू, ठीक है। So this accounting system is known as quipu. अब आप देख रहे हैं यहां पर जो रस्सियां हैं उनमें कुछ नॉट्स लगी हुई हैं, ठीक है। इन नॉट्स के लगाने के तरीके को अगर आप ऑब्जर्व करेंगे, यहां पर एक नॉट लगी हुई है, यहां पर दो नॉट लगी हुई हैं, यहां पर भी एक नॉट है लेकिन दूसरे तरीके से वो नॉट लगी हुई है, यहां पर तीन नॉट लगी हुई है, यहां पर चार नॉट्स लगी हुई हैं, या यहां पर एक ही जगह पर पांच नॉट्स, छह नॉट, सात, आठ और नौ। तो यहां नॉट लगाने पर आपको कुछ पैटर्न्स में वेरिएशंस मिलेगा। इवन एक ही जगह पर एक ही रोप में आप देखो कि अलग-अलग जगह पर एक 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 नॉट लगी है, एक दो तीन चार पांच, फिर यहां पर पांच नॉट्स लगी हुई हैं, ठीक है। तो इनके नॉटिंग पैटर्न्स पे, रस्सियों में, रोप्स में नॉट लगाने का जो पैटर्न है, इसमें आप डिफरेंस समझ पा रहे होंगे, ठीक है। तो ये कीपू सिस्टम क्या है? कीपू सिस्टम ही होता था, ठीक है, जिसमें क्या होता था, कॉर्ड्स यानी धागे होते थे जिनमें नॉट्स लगाई जाती थी, नॉट्स वर मेड, ठीक है। अब ये नॉट्स जो होती थी वो किसी विशेष चीज को जो है वो प्रदर्शित करती थी। इनका अपना कुछ गणितीय, कुछ मैथमेटिकल एक्सप्रेशन होता था और पर्टिकुलर गांठ लगाने का एक दो तीन चार पांच जितने भी नॉट्स लगी हुई हैं इनकी नॉटिंग का अपना कुछ मैसेज होता था। अब ये मैसेज सिस्टम जो है वो अपने आप में यूनिक है, इसको प्रॉपर डिसाइफर नहीं किया गया, इसको प्रॉपर डिकोड जो है वो नहीं किया गया। यही रीजन है कि इंकास के बारे में हम बहुत कम जानते हैं। अब ये किस चीज का अकाउंटिंग मेथड है, वो क्या इससे जो है वो एक्सप्रेस करना चाहते थे, कौन सी चीजों को प्रॉपर रिकॉर्ड में रखना चाहते थे, ये इंकास को ही बेहतर पता है, ठीक है। चलो <clears throat> Organisation of the Inca empire, यानी इंका जो साम्राज्य है इसका जो संगठन होता था उसको मैनेज करने के लिए टेंपल लाइक स्ट्रक्चर बने हुए होते थे, ठीक है। टेंपल लाइक स्ट्रक्चर या जिन्हें आप कह सकते हो पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर होते थे, ठीक है। ये वो जगह होती थी जहां पर <clears throat> Inca chief जो है वो आप कह सकते हैं कि आ, उसके रेसिडेंशियल के तौर पर इस्तेमाल किया जाता रहा होगा, ठीक है, या फिर बाकी जगहों से कुछ लोग ले आए जाते थे तो उनको वहां रखने के लिए, कैप्चर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा होगा, ठीक है। या फिर आप कह सकते हैं कि वहां से जो इनका चीफ है वो लोगों को कमांडिंग करता रहा होगा, आदेश देता रहा होगा। तो पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर्स आपको मिले हैं जिसमें एक बड़ी सी बिल्डिंग है, वो बड़ी सी बिल्डिंग एक बड़ी स्टेयर्स से जुड़ी हुई है, मतलब एक आपने मेसोपोटामिया में कुछ ऐसा ही सिमिलर स्ट्रक्चर देखा होगा। तो मेसोपोटामिया में कुछ बिल्डिंग्स बनी होती थी, है ना, जो टेम्पल कहलाते थे मेसोपोटामिया के, तो उसमें भी एक बहुत मैग्निफिशिएंट स्ट्रक्चर होता था और एक बड़ी सी सीढ़ी होती थी जो एक ऊपर एक कमरे को लीड करती थी। कुछ सिमिलर तरीके का, कुछ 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 सिमिलर तरीके का वैसा ही आपको स्ट्रक्चर यहाँ पे देखने को मिलेगा यहाँ पर इंकाज में भी, ठीक है ना। सो अब देखो ये जो पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर जिसकी हम बात कर रहे हैं इंकाज की, तो ये जो पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर है ये कई बार डिफेंस के तौर पर भी इस्तेमाल होता था इनका, ठीक है। इंकाज का जो एम्पायर है पूरा वो चार पार्ट्स में आप डिवाइड कर दो, मतलब कुल मिला के इनका जो सेटलमेंट है इन्होंने चार पार्ट्स में डिवाइड कर रखा था, ठीक है। मतलब कुल मिला के इनकी जो कैपिटल सिटी थे, ठीक है, शुको जिसका नाम लिखा था हमने, आ, उस कैपिटल सिटी के चारों तरफ, ठीक है, इनकी एक प्रोविंस, दूसरी प्रोविंस, सी प्रोविंस और डी प्रोविंस, मतलब ये चार प्रोविंसेस इस तरीके से डिवाइडेड है, क्लियर। अब यहाँ पर इन जगहों पर एक कुछ स्ट्रक्चर्स होते थे, पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर्स होते थे, जिन जिनको इस तरह के बड़े स्टोन्स, अब आप देखो जैसा मैंने कहा इस तरीके से स्टोन्स को अरेंज करके ये बिल्डिंग्स बनाई जाती थी, और ये स्टोन्स जो है वो इतने ब्यूटीफुली अरेंज हैं कि इनमें मोर्टार लगाने की जरूरत नहीं है। इस तरीके से कार्व्ड आउट किया गया है कि इनमें मोर्टार लगाने की जरूरत नहीं है। तो ये जो पिरामिड लाइक स्ट्रक्चर्स होते थे ये कई बार इनके आ, एक तरीके से हेडक्वार्टर कह दो, डिफेंस है ना, बिल्डिंग्स कह दो के तौर पर सर्व करते थे। क्योंकि जब भी कभी ऐसी सिचुएशन होती थी कि जब अटैक्स होते थे तो यहाँ पर राजा को आप प्रोटेक्ट करके रख सकते हैं, ठीक है, या फिर राजा को कैप्चर से बचाने के लिए आप वहाँ पे रख सकते हैं, ये चीज़ देखने को मिलेगी। या फिर आप राजा यहाँ, ये ये वो जगह है जहाँ पे कुछ समय के लिए राजा अंडरग्राउंड भी हो सकता है। स्पेनिश लोग जब आएंगे अटैक करेंगे तो आप देखोगे ये चीज़ देखने को मिलेगी, ठीक है ना। जो स्पेनिश लोग यहाँ पर अटैक आएंगे तो इन्होंने क्या किया था, <clears throat> वो जो स्पेनिश आएगा हमारा कॉर्टेस, तो वो कुछ समय के लिए राजा को इसी जगह पर बंदी बना के भी रखेगा, कैप्चर करके भी रखेगा। क्लियर है। और इसके साथ साथ ये वो जगह होती थी जहाँ से डिफेंस सप्लाई भी बहुत आसानी से की जा सकती थी एज पर द रिक्वायरमेंट, जब भी ज़रूरत पड़ती थी तो उसके अकॉर्डिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो, <clears throat> कुल मिला के इंकास के बारे में जितना अभी तक हमने पढ़ा उसमें हमने ये देखा कि इंकास जो हैं वो जिस कॉन्फेडरेसी के मेंबर हैं या जितनी जो बड़ा एक संघ बना के चल रहे हैं वो इंकास का और एज़टेक लोगों का, तो उनमें बहुत सिमिलैरिटीज दिखती है कल्चर की, ठीक है। बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो इनमें कॉमन थे, ठीक है। और इनके एज़टेक और इंकास के जो कल्चर हैं ये यूरोपियन के कल्चर से बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। जहां आपने देखा कि यहाँ राजा यानी इंपीरियल सिस्टम जो था, उस इंपीरियल सिस्टम में प्रोविंशियल लेवल या छोटे-छोटे जो स्टेट्स का पार्टीशन किया था उसमें उसको सपोर्ट करने के लिए, राजा को सपोर्ट करने के लिए सबऑर्डिनेट रूलर्स हैं, काउंसिल के साथ वो रूल कर रहे हैं। बट यूरोप की तरह का मिडिवल सिस्टम नहीं दिखेगा, फ्यूडलिज्म वाला सिस्टम नहीं दिखेगा आपको। तो इनके culture, traditions, political, social, economic structures European से बहुत ज्यादा डिफरेंट मिलेंगे आपको, काफी हद तक डिफरेंट मिलेंगे। इनकी सोसाइटी जो होती थी वो हायरार्कियल होती थी, इसके बारे में हमने पहले भी चर्चा की है। हायरार्कियल का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। हायरार्कियल मीन्स वंशानुगत कह दो आप, वंशानुगत पद होते थे। जो भी पद किसी एक व्यक्ति को दिए जाते थे ज्यादातर उन पदों पर उसी परिवार के लोग आगे बढ़ते थे, ठीक है, वंशानुगत होते थे। इंकास के साथ खास बात यह होती थी कि कॉन्फेडरेसी में चल रहे होते हैं, ठीक है, और संघ के साथ अपना काम करते हैं, एक अलायंस बनाई हुई है इन लोगों ने, ठीक है, और हायरार्कियल सिस्टम है। लेकिन खास चीज इसमें यह है कि कलेक्टिव रिसोर्सेज पर या कलेक्टिव ओनरशिप पर बहुत ज्यादा ध्यान देते हैं, ठीक। तो कलेक्टिव ओनरशिप बहुत एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो गया। कलेक्टिव ओनरशिप का मतलब होता है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी यहां पर ओन नहीं होती थी या प्राइवेट ओनरशिप नहीं होती थी रिसोर्सेज की। तो कुल मिला के ये देखो, यूरोप से इतर, यूरोप के अलावा एक बहुत बेस्ट तरीके का सिस्टम आप इसे कह सकते हो, क्योंकि यूरोप में आपको यहां पर क्या मिलेगा, प्राइवेट ओनरशिप, चाहे चर्च की बात कर लो, चाहे आप लॉर्ड्स की बात कर लो, किंग्स की बात कर लो, प्राइवेट ओनरशिप ज्यादा वहां पर सेल्फ सेंट्रिक सोसाइटी थोड़ा सा दिख रही है, है ना, प्राइवेट ओनरशिप पे ज्यादा तवज्जो दिख रही है उनकी। यहां पर कलेक्टिव ओनरशिप है, प्राइवेट ओनरशिप है रिसोर्सेज की, ठीक है। <clears throat> जैसा कि यूरोप में था, यूरोप में थोड़ा सा डिफरेंट था। यूरोप में डिफरेंट क्या था, वहां पर आप देखोगे कलेक्टिव ओनरशिप नहीं है, प्राइवेट ओनरशिप की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। यहाँ पे प्राइवेट ओनरशिप का मतलब ये नहीं है कि कोई एक व्यक्ति ही संसाधनों का दोहन कर रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर प्राइवेट ओनरशिप का मतलब है कि लोगों के बीच में जो संपत्ति है वो बटी हुई रहती थी, एक व्यक्ति के पास संपत्ति नहीं रहती थी। और जो सोशल क्लासिफिकेशन है यूरोप की तरह वहां पे नहीं दिखेगा। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है जो बात मैं यहाँ पे कह रहा हूँ, ठीक है, कि यूरोप की तरह की जो क्लासिफिकेशन है प्रॉपर्टी की, है ना, कि लॉर्ड्स में और चर्चेस में बटी हुई है, ऐसा नहीं है, ठीक है, क्योंकि इस तरीके के इंस्टीट्यूशन भी हमें यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलते हैं। हाँ, ये ज़रूर है कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, पर्टिकुलर ट्राइब्स हैं जिनके पास, किन्हीं के पास थोड़ा सा ज़्यादा संपत्ति हो सकती है या वो किसी पर्टिकुलर एरिया में रिसोर्सेज को ज़्यादा कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये आपको डिफरेंस जो है वो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। क्लियर है? तो होपफुली इंकास के बारे में जो पूरा सिस्टम है वो हमने समझ लिया है। इंकास के बारे में आपने पूरी जानकारी जो है वो यहां से समझ ली है। इलेवेंथ क्लास के History के जितने भी वीडियोस हैं वो सारे के सारे लगभग अब अरेंज हो चुके हैं प्रॉपर वेबसाइट में, और आपको चैप्टर वाइज वीडियो देखने हैं तो आपको YouTube पे तो वो अवेलेबल है ही है, लेकिन YouTube के साथ साथ अगर आपको उसको फाइंड आउट करना है ईजिली, क्योंकि YouTube पे बहुत सारे वीडियोस हैं और जब आप सर्च करने जाएंगे तो आपको मैनुअली सर्च करना पड़ेगा किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट का वीडियो। उसके लिए ईजी प्रोसेस ये है कि आप जाएं वेबसाइट पर, वेबसाइट है magnet brains dot com, magnet brains dot com, वहां पर आप एंटर करें सर्च बार में, आपको इस तरीके का एक विंडो दिखेगा। इस विंडो में आप देख रहे हैं, है ना, सारा जो एडवर्टाइजमेंट की आपको एजुकेशन फ्री मिल रहा है। उसके बाद जब इस विंडो में आप देखेंगे यहाँ पर एक्सप्लोर टॉप कोर्सेस लिखा हुआ है, ठीक है। तो सब्जेक्ट वाइज, क्लास वाइज, है ना, क्लास वाइज यहाँ पर आपको देखो लिखा हुआ है कि कौन सी क्लास का कंटेंट चाहिए, उस पर आपको क्लिक करना है। जब आप क्लिक करोगे इसको तो आपको इस तरीके से क्लास वाइज यहाँ पे सारे फैकल्टी मेंबर्स दिख जाएंगे, सारे टीचर्स दिख जाएंगे अपने कोर्सेज के साथ में, ठीक है, कि ज्योग्राफी का, पॉलिटिकल साइंस का, मैथ का, बायोलॉजी का, accountants, business studies, particular economy, physics, तो बायोलॉजी, जितने भी सब्जेक्ट हैं हमारे वो सारे सब्जेक्ट के टीचर्स के साथ में उनके कोर्सेस आपको दिख जाएंगे। अब आपको पर्टिकुलर जिस भी टीचर का कोर्स एक्सेस करना है और जिस भी क्लास को बिलोंग करते हैं आप, उस क्लास को यहाँ पे टच करें, उससे रिलेटेड कोर्स दिखेगा आपको और उसके बाद फिर आप उसको आगे एक्सेस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको इलेवेंथ की History देखनी थी तो इलेवेंथ की History पे आप वहां पे जाके टच करेंगे। इलेवेंथ की History पे पहले class 11 पे जब आप टच करेंगे तो आपको सारे सब्जेक्ट्स मिल जाएंगे। वहां पे ह्यूमैनिटीज का आपको ऑप्शन दिखेगा, तो ह्यूमैनिटीज का जो ऑप्शन दिखेगा उसमें आपको पर्टिकुलर History में जाना है, तो History पे जाएंगे और History पे जाके आप देखेंगे तो आपको इस तरीके का फोटो के साथ में एक बॉक्स मिलेगा और उसके बाद एक एग्जॉस्टिव लिस्ट दी गई होगी। इस लिस्ट में आपको सारे सब्जेक्ट्स के वीडियोस, History सब्जेक्ट के वीडियोस, History सब्जेक्ट के सारे टॉपिक्स, एक्चुअली History सब्जेक्ट्स के सारे टॉपिक्स जो हैं वो दिख जाएंगे, ठीक है। ये देखिए, अगर आपको उस तरीके से, जैसे ये पहले चैप्टर का एक वीडियो है तो उसका एक स्क्रीनशॉट लगा के हम जस्ट बताना चाह रहे हैं आपको कि आप इस तरीके से यूट्यूब पे प्ले होना शुरू हो जाएगा वो वीडियो, है ना। तो <clears throat> एक्सेस करें, पढ़ें, आगे बढ़ें। Magnet Brain आपकी प्रोग्रेस में आपके साथ है, क्योंकि हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं बेसिक्स से लेके आपके किंडरगार्टन से लेके ट्वेल्थ तक के free guidance, free videos, free lectures, ठीक है। तो बने रहिए Magnet Brains के साथ। Thank you.